तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप लोग एकदम ठीक होंगे। दोस्तों यार हमारे rope Hero ने काफ़ी दिनों बाद में अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर ली है, लेकिन उससे भी अच्छी बात यह है कि हमारे rope Hero के पास में दुनिया की सबसे ताकतवर ड्रेस iron man की ड्रेस भी आ चुकी है भाई। अब तो सारे के सारे police वाले चैन की नींद सोने वाले हैं, क्योंकि भाई आप तो जानते ही हो iron man की ड्रेस कितनी पावरफुल होती है भाई। और अब iron man की dressrope Hero को मिलने के बाद में ये भी बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा। हाँ दोस्तों, सुपर हीरो म्यूटेंट वगैरह सबसे ताकतवर। पहले तो बेचारे के पास में कुछ भी नहीं था और अब इसके पास में iron man की ड्रेस आ गई है ना, तो दोस्तों अब ये इस voice town का सबसे पावरफुल इंसान बन चुका है। और अब चाहे ज़ॉम्बी हो या फिर हो कोई बड़ा मॉन्स्टर, हमारे rope Hero के सामने वो बिल्कुल भी नहीं टिक सकता दोस्तों, क्योंकि भाई ये इस ड्रेस के अंदर एक रोबोट भी छुपा हुआ है जो हमें नहीं दिखता है। rope Hero को वो पहले ही खतरे के बारे में संकेत दे देगा। हाँ दोस्तों, ये ड्रेस काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी से बनाई गई है और ये सच में बहुत ताकतवर है, लेकिन इसमें अभी भी सारे के सारे सिस्टम ओपन नहीं हुए हैं, जैसे कि आग निकलना और हवा के अंदर उड़ने वाला भी नहीं हुआ है भाई चालू। लेकिन दोस्तों अपग्रेड हो जाएगा। और टिप्सन भाई क्या हाल चाल है?
अरे iron man, तुम हमारे voice town में क्या कर रहे हो भाई? मेरे को तो विश्वास नहीं हो रहा कि तुम सच में iron man हो।
अरे टिप्सन भाई, मैं iron man नहीं हूँ, मैं तो rope Hero हूँ, बस मेरे को तो iron man की ड्रेस मिल चुकी है। लेकिन टिप्सन भाई इसको अपग्रेड कैसे करना है, इसके कुछ भी फ्यूचर चालू नहीं है। मैं तुम्हारे घर पे आऊंगा, मेरे को बता देना, ठीक है? तो दोस्तों चलते हैं टिप्सन भाई के घर पर और इसके सारे के सारे फ्यूचर चालू करवाते हैं। बोले तो ओपन कराएंगे, वो उड़ने वाला भी iron man उड़ता है ना, वैसा फ्यूचर भी चालू कराएंगे।
अरे rope Hero तू आ गया तो यार तेरे को ये ड्रेस तो मिल चुकी है, लेकिन तेरे को इसको यूज में लेना भी तो आना चाहिए ना। तेरे इसके कुछ भी फ्यूचर चालू नहीं है, जैसे कि iron man उड़ता है तू तो उड़ भी नहीं सकता यार। तेरे को कुछ मिशन करने पड़ेंगे, जैसे कि किसी को बचाना पड़ेगा और हमारे police वालों के लिए तेरे को टैंक भी लाना पड़ेगा।
ओ बस इतना सा मिशन करना है और उसके बाद में मेरे सारे के सारे फ्यूचर चालू हो जाएंगे। तो दोस्तों चलते फटाफट से हमारे iron man के सूट के सारे के सारे फ्यूचर चालू करने के लिए। फिर भाई हम हवा से भी तेज उड़ सकते हैं। भाई आप तो जानते हो कि कितना खतरनाक होता है iron man का सूट। तो दोस्तों ये मेरे को एक जो गाड़ी मिल गया है जो कि मेरे को टैंक लाने में मदद करेगा। तो आ जा भाई, भाई आ जा, फटाफट से टैंक लाते हैं और फटाफट जाके police वालों को दे देंगे। फिर हमारा उड़ने वाला फ्यूचर चालू हो जाएगा। और उसके बाद में वो पत्थर को तोड़ने वाला, भाई वो बोलते हैं ना, वो एकदम से लाइट जाती है, वो वाला फ्यूचर भी चालू हो जाएगा। वैसे यहाँ से टैंक ले जाना काफ़ी मुश्किल है, मैं अंदर देख लेता हूँ कि कितने फौजी है और कितने नहीं है। भाई तू बाहर ही रहना, अगर तू अंदर जाएगा ना तो सारे के सारे फौजी मिलकर तेरी जान ही ले लेंगे। मैं अकेला जाऊँगा। हाँ वैसे भी मेरे आज कुछ भी नहीं होने वाला, क्योंकि भाई ये लोहे का सूट है, आयरन आयरन बोलते हैं ना, लोहे को ही बोलते हैं।
यार काफ़ी मजबूत सूट है, मेरा कुछ भी नहीं होने वाला आज तो। मेरे ऊपर कोई तोप भी चला देना आज तो, तो भी भाई मैं बच जाऊंगा इस सूट की वजह से। यार ये फौजी कितना भड़कते हैं भाई, एक टैंक ही तो लेके जा रहा हूँ, किसी को मार थोड़ी रहा हूँ यार मैं। और वैसे भी रात हो चुकी है तो दोस्तों मेरे को ले जाते ले जाते दिन हो चुका है। और ये देखो भाई मेरे सामने ग्रीन ट्रांसफर, ये चाहता ही नहीं है कि भाई मेरे मेरे iron man के सूट के सारे के सारे फ्यूचर खुले, लेकिन भाई तू चला जा यहाँ से। और ये देखो भाई ये ढेर भी हो चुका है। तो दोस्तों फटाफट चलते हैं और ये टैंक ले जाके हमारे police वालों को दे देते हैं। और दोस्तों आप लोग एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर दीजिए यार, आप लोग लाइक करते हो तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। और ये देखो भाई ये स्टेशन भी आ चुका है हमारा police स्टेशन, यार सीधा ही जंप करा देता हूँ इसको मैं। और ये ताकतवर टैंक लेकर हमारे police वाले भी बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाएंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पर खड़ा कर देता हूँ यार, वैसे मेरे को एक भी police वाला नज़र नहीं आ रहा है, पता नहीं सारे के सारे police वाले कहाँ पे गए भाई, शायद अंदर होंगे, police स्टेशन के अंदर होंगे, क्योंकि वो मुजरिमों की बुरी तरीके से पिटाई करते रहते होंगे। यार police वाले पता नहीं कब आएंगे यार, तब तक के लिए इस टैंक को मैं क्या करूँ। तो दोस्तों काफ़ी समय बीतने के बाद में हमारे police वाले आ चुके हैं, वो भी ढेर सारे आ चुके हैं भाई। और इस हरे कलर के इस आदमी को, हाँ ये हमारी, ये बोले था ना मैंने, ये हमारी मदद करेगा टैंक लाने में। तो भाई इसको तो बहुत सारा पुरस्कार मिलने वाला है, सोना चांदी मिलने वाला है। हाँ इसी आदमी की बात कर रहा हूँ मैं भाई, ये तो बहुत ज़्यादा सम्मानित होगा। और हमारा rope Hero भी काफ़ी अच्छा काम किया है भाई, सारे के सारे police वाले काफ़ी खुश हैं। वैसे ये टैंक लेके मैं वापस जा रहा हूँ क्योंकि भाई मैं अपनी सुरक्षा करूंगा ना। जब से ये iron man का सूट मेरे पास में आया है ना भाई, सारे के सारे रोबोट और जितने भी मेरे दुश्मन थे ना मेरे पीछे पड़ गए भाई। यहाँ तक कि ग्रीन ट्रांसफर भी मेरे को मारने की कोशिश की है भाई उसने। तो दोस्तों यार मैं ये टैंक अपने घर के बाहर ही रखूंगा, जब भी police वालों को चाहिए होगा ना मैं उसको दे दूंगा भाई, खुशी खुशी दे दूंगा। लेकिन भाई मेरी सुरक्षा भी ज़रूरी है ना यार, सारे के सारे मेरे को कोई भी मार सकता है भाई, इसलिए ये टैंक तो मैं ही रखूंगा। और ये देखो भाई कितनी देर हो गई इस police रोबोटिंग कार को। हाँ ये police वालों की रोबोट कार है यार, ये देखो कितनी देर हो गई इसको उल्टी ही रखी हुई है, कितनी देर से ये सीधी ही नहीं हो रही है। और ये अब सीधी हो गई। चल भाई जा फटाफट से, और रुक तो जा, मेरे को तो बैठा ले यार। ये रोबोटिंग कार कितनी डेंजर है, ये किसी को भी नहीं बैठाती है। चल भाई दोबारा से आ। चलो जाने दो यार, पता नहीं किसी मुजरिम को ही ढूंढ रही होगी। हाँ यार police वाले बुला रहे होंगे तभी तो जा रही होगी ना यार। चलो भाई जाने दो, मेरे को तो यहाँ पे बर्गर खाने दो। ओ भाई यार, लेकिन दोस्तों ये मेरे को कभी भी बर्गर नहीं खिलाता है। ये देखो लड़की ने तो खा लिया, अब ये फौजी भी खाएगा बर्गर, और उसको क्या बोलते हैं पिज्ज़ा भी खाते हैं ये लोग। और rope Hero को तो बिल्कुल भी नहीं देते हैं। ये देखो पैसे ले लिया। अरे भाई मैं भी पैसे देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरे को दे वो तो सही यार, कुछ भी नहीं देते यार। ये कितना ख़राब है यार। ये देखो ये लड़की दोबारा लाइन के अंदर लग गई। दोस्तों आप बोलो तो यार एक ऐसी मशीन ही बना दूँ पूरे voice town में फलों की बरसात होगी और बर्गर पिज्ज़ा सबकी बारिश होगी भाई। ऐसी मशीन ही बनाना पड़ेगा यार मेरे को। ये देखो police वाले भी बेचारे भूखे रहते हैं। मुझे डॉक्टर झटका से बात ही करनी पड़ेगी क्योंकि भाई वही है एक शख्स जो अजीबो गरीब मशीनें बना सकता है। हाँ यार उनसे बात करनी पड़ेगी। फिलहाल हमारे iron man सूट को तैयार करना पड़ेगा दोस्तों। हमारे पास में एक और मिशन है, वो भी कंप्लीट कर लेते हैं भाई। फिर उसके बाद में शायद हमारे फ्यूचर खुल जाए या फिर हमें और भी मिशन कंप्लीट करने पड़ सकते हैं। वैसे मैं रेडी हूँ मिशन कंप्लीट करने के लिए। तो दोस्तों मुझे बचाना पड़ेगा इस लड़की को। ये तीन लोग हैं जो मार रहे हैं। ओ भाई मेरे पास में गन नहीं है, इसका मतलब यार मेरा कुछ ना कुछ शक्तियाँ काम कर रही है। देखो भाई rope Hero के हाथ में गन नहीं है, लेकिन फिर भी भाई इसकी अंगुली के अंदर से गोलियां निकल रही है। यार ये सूट तो काफ़ी कमाल का है यार, मेरे को तो पता ही नहीं था कि भाई इतना भी डेंजर हो सकता है। ओ इसने तो rope Hero को ही मार दिया और ये लड़की ने मेरे को बचा लिया। वाह भाई वाह, क्या लड़की थी। rope Hero को लड़की को बचाना था, लेकिन यार लड़की ने rope Hero को बचा लिया। हमारा मिशन तो फेल हो गया यार। इस मिशन के चक्कर में हमारे rope Hero को लग चुकी है बहुत ज़्यादा भूख। यार कॉफ़ी वगैरह पी के आएंगे, कसिनो के अंदर चलते यार। यहीं पे रोक लेता हूँ गाड़ी को, क्योंकि यार वो ठेला, हाँ ठेले वाला तो मेरे को बिल्कुल भी कुछ भी नहीं खिलाता यार। बस एक, एक कसिनो के अंदर ही कुछ ना कुछ खाने के लिए मिल जाता है। चलो फटाफट से कॉफ़ी पीते हैं, क्योंकि पहली बार आया है भाई कसिनो के अंदर iron man. यार फ्री के अंदर कॉफ़ी मिल जाएगी फिर तो। फटाफट से कॉफ़ी पिलाओ सर जी। और ये बोतल घुमाई, और ये क्या डाल रहा है? ओ इसने तो कुछ भी नहीं डाला यार, इसने भी rope Hero को पागल बना दिया। चलो हम भी पागल बनाते हैं भाई, हम भी पी लेते हैं झूठ मूठ। चल भाई rope Hero पी ले, कुछ भी नहीं है फिर भी पी ले। तो दोस्तों यार आपको iron man कैसा लग रहा है बताओ यार, कमेंट में जरूर बताओ। अगर आप लोगों को iron man की और भी वीडियो चाहिए तो कमेंट में बता देना। और अभी तक भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई सबसे पहले तो लाइक वाला बटन दबाओ और उसके बाद में सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ। मिल देंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।